बारत और इंग्लेंड के बीच खेले गए तीसरे टेस्ट मैच में टिम इंडिया ने अंग्रेजों को 10 विकेट से करारी शिकस दी मैच दो दिन के अंदर ही खत्म हो गया जिसके बाद तवाम तरीके की बाच्चीद चल रही है दरसल इंग्लेंड के पूर्फदिगज और भारत के भी पूर्फदिगज ये कह रहे हैं कि पिच तीसरे टेस्ट में खेलने लायक नहीं थी लेकिन तमाम चीजों को नजर अंदास करते हुए तरह तरह के बाते भी हो रही है ऐसे में आपको बता दे कि रोहिच शर्मा ने तीसरे टेस्ट के मैच के खत्म होने के बाद बड़ा बयान दिया दरसल रोहिच शर्मा ने इस टेस्ट मैच में शांदार 66 रन पहली पारी में बढ़ाय थी दरसल आपको बता दें कि यहां पर रोहित शर्मा ने साफ तोर पर यह कहा कि पिछ खराब नहीं थी जितनी खराब सेगंड टेस्ट मैंज में पिछ थी उससे ज़ादा खराब तो थर्ड टेस्ट मैंज बनाई थी उनने कहा कि अगर आप लगतार रंस स्कोर करते तो आप रंस बना सकते हैं रोहित ने भी कहा कि दोनों ही टीमों की तरफ से बल्लेबाजी काफी साथ खराब रही जिसकी वज़े से दोनों ही टीमों की तरफ से बड़े स्कोर नहीं बन पाए लेकिन रोईत ने कहा कि जब आप सही तरीके से अगर देखें तो दूसरे टेस्मियाज की पित जाद अखरा तब भी विराट कोली ने दूसरी पारी में शांदार अर्धिशा तक जड़ा उन्होंने ये भी कहा कि मेरे और विराट के बीच भी एक अच्छी साजेदारी हूँ अर्जिंक रहाने ने भी शांदार अर्षा तक जड़ा उन्होंने कहा कि अगर आप एक बड़े बल्लेबाज है और आपको अगर अंतराश्ची क्रिकेट टीम में चुना जाता है तो आपको ये भी समझना होगा कि आप किस तरीके से टीम को आगे लेकर जाते है उन्होंने कहा कि एक अंतराश्ची क्रिकेटर को इसलिए टीम में बातचीत हो रही थी उन्होंने इस साफ कहा कि यहां पर विराट को लिए एक अच्छे बल्लेबाज है उन्होंने भी दूसरी पारी में दूसरे टेस्ट में रन बनाये थे और जो भी बल्लेबाज रन्स बनाता है मुश्किल पिछों पर उसके लिए आसान हो जाता है उन्होंने कहा कि विराट कोडी का शतक आप बहुत जल्द देखेंगे हाला कि कई बार किसी भी क्रिकेटर के लाइफ में ऐसा फिस जरूर आता है कि आप अच्छी पारी खेरते हुए भी आउट हो जाते हैं उन्होंने कहा कि मैं उम्मीद करता हूं कि विराट इन सब चीज